Hi everyone, welcome to Current Crunch. तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारे फिफ्थ यूनिट का second chapter food nutrition health and fitness. तो काफ़ी अच्छा चैप्टर रहने वाला है क्योंकि इसमें जो हम चीज़ें पढ़ेंगे I am sure majority of चीज़ें उसमें से आपको ऑलरेडी पता होंगी। ठीक है, अब देखते हैं हमें इसमें क्या डिस्कस करना है। लेकिन उससे पहले अगर आप मेरी चैनल को आज पहली बार विजिट कर रहे हैं तो पहले मैं आपके लिए बता दूँ, मैं jkssb के कोर्सेज लेके आती हूँ। स्पेशलाइजेशन का चल रहा है, ऑलमोस्ट हमारा ओवर होने वाला है स्पेशलाइजेशन का कोर्स। इसकी आपको सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएगी मेरी चैनल पे। प्लस मैं इसमें जीके भी करवा रही हूँ जिसमें करंटली हम कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ रहे हैं, उसकी भी आपको सेपरेट प्लेलिस्ट मिल जाएगी। एंड मैंने mcqs एंड कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है उसके डिस्कशन वीडियोस भी इसमें अपलोड किए हुए हैं। आप प्लीज़ अपनी अपनी रेस्पेक्टिव चैनल्स पे जाएँ और वहाँ से जो कंटेंट है वो देख सकते हैं। अगर आपको इनका पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। उस लिंक से आप टेलीग्राम, अ, जो है ग्रुप मेरा ज्वाइन कर सकते हैं। और आपको और एक लिस्ट मिलेगी नितिन सांगवान एसेंशियल सोशियोलॉजी नाम से, आपको वो नहीं देखनी है, वो यूपीएससी एंड स्टेट पीएससी के सोशियोलॉजी ऑप्शनल की लिस्ट है, वो आपके एसएसबी एस्पिरेंट्स के किसी काम नहीं आएगी। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो हमारा fifth unit, that is your food nutrition health and fitness से। तो ये मेरे बारे में ये सब चीज़ें आपको पता हुआ है। Engineer, research scholar sociology, UGC NET qualified in sociology, six plus years of experience in teaching and taught at online platforms like Study IQ and Unacademy. तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो होता क्या है food nutrition health and fitness, ये सारी चीज़ें आपको पता है। ठीक है, हमने ये सारी चीज़ें सुनी हुई हैं। फूड जो हम खाना खाते हैं एंड उस खाने में क्या होता है, उस फूड के अंदर कुछ न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, मिनरल्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन वगैरह। वो सारे जब हम अपनी बॉडी में लेते हैं तो उनका कुछ रिएक्शन अंडर होता है बॉडी के अंदर, वो कुछ चीज़ें करते हैं बॉडी के अंदर, रिएक्ट करते हैं और आपको क्या प्रोवाइड करते हैं, आपको NUTRITION प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, जैसा खाना आप खाओगे वैसा ही NUTRITION आपको मिलेगा, जो डिटरमिन करेगा आपकी हेल्थ एंड FITNESS कैसी होगी। अगर आप जंक फूड पे ही डिपेंड करोगे, रिलाई करोगे, तो अकॉर्डिंगली आपकी जो बॉडी है वो NUTRITION में नहीं रहेगी। ठीक है, वो अंडर नरिश्ड होगी, क्योंकि आप क्या कर रहे हो, आप ज़्यादा शुगर कंज्यूम कर रहे हो, तो आपके किसी काम वो नहीं आएगा, तो आपकी हेल्थ जो है अकॉर्डिंगली वो क्या होती जाएगी, वो डिटीरियोरेट होती जाएगी। ठीक है, तो अगर आपको हेल्थी रहना है, आपको फिट रहना है, उसके लिए आपको क्या खाना है, आपको न्यूट्रिशियस खाना खाना है। फाइन, तो वो क्या क्या है आपके लिए, NUTRITION कितना इंपॉर्टेंट है एंड किस खाने में आपको क्या मिलता है, वो हम यहाँ पे देखेंगे। The science of food and nutrients and their action on our health is called nutrition. ठीक है, जो भी फूड है और उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं एंड जो हमारी बॉडी पे वो एक्ट करते हैं, हमारी हेल्थ को जो वो हाल करते हैं, उसको हम NUTRITION बोलते हैं कि कैसा खाना आपको कैसा NUTRITION प्रोवाइड करता है। तो बेसिकली जब हम ये स्टेटमेंट यूज करते हैं कौन सा खाना क्या NUTRITION प्रोवाइड करता है, इसका मतलब यही होता है उस खाने में कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हैं और वो आपकी बॉडी पे कैसे रिएक्ट कर रहे हैं। हेल्थ जो है ये डिपेंड करती है NUTRITION पे और NUTRITION जो है वो डिपेंड करता है आपके फूड इनटेक पे। अगर आप न्यूट्रिशियस खाना ही नहीं खाओगे तो आप हेल्थी और फिट कैसे रहोगे, कॉमन सेंस है। तो फूड जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर है फॉर हेल्थ एंड FITNESS।
अब फूड क्या होता है, for the sake of it definition लिखनी थी, अदरवाइज आपको पता है फूड क्या होता है। कोई भी सॉलिड या लिक्विड चीज़ जिसको हम स्वॉलो करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं एंड जो एसिमुलेट हो जाता है, जमा हो जाता है हमारी बॉडी में, प्रोवाइड्स इट विद, और क्या करता है उस वो फूड हमारी बॉडी में जमा होके वो हमारी बॉडी को कुछ न्यूट्रिएंट्स देता है, ठीक है, एंड कीप्स इट वेल, वो है हमारा खाना। अब फूड में क्या सिर्फ हमारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं या और कुछ भी प्रेजेंट होता है? तो फूड में हमें काफ़ी चीज़ें मिलेंगी न्यूट्रिएंट्स के साथ, कुछ नॉन न्यूट्रिएंट्स भी हमें मिलते हैं फूड में देखने को, जैसे कई चीज़ों में कुछ फ्लेवरिंग के लिए डाला होता है, ठीक है, ऑल्दो वो न्यूट्रिशियस नहीं होता है पर बस आपके टेस्ट बड्स को सेटिस्फाई करने के लिए वो होता है, या कोई फूड कलरिंग वगैरह होती है, तो वो नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंसेस जो होते हैं वो भी आपको कुछ फूड में देखने को मिलते हैं। Food is therefore a complex mixture of different nutrients and non nutrients. अब हम कुछ फंक्शंस ऑफ फूड देखेंगे जहां से आपके mcqs जो है वो एग्जाम के लिए बन सकते हैं। तो तीन मेजर फंक्शंस हम देखेंगे, फिजियोलॉजिकल, सोशल एंड साइकोलॉजिकल। तो मेजरली हमारा फोकस किस पे रहेगा? फिजियोलॉजिकल फंक्शंस पे। तो क्या करता है फूड हमें? फूड हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। अब जब हम बोल रहे हैं फूड एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है तो इसका क्या मतलब हुआ? फूड के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हैं, ठीक है, वो हमें एनर्जी देते हैं। अब फूड में हमें दो तरीके के न्यूट्रिएंट्स देखने को मिलते हैं, एक मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं एंड एक आपके माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन से होते हैं? जो हमें लार्ज क्वांटिटी में ज़रूरत होते हैं, एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमें स्मॉल क्वांटिटी में भी मिलेंगे तो चलेगा, आपके विटामिन्स, मिनरल्स वगैरह। एंड माइक्रो आपके फैट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, वो आपके मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। अब वो सारे जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। अब एनर्जी कौन से वाले न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करते हैं? वो हमें करते हैं कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स। तो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन बन सकता है, एनर्जी गिविंग आपका जो न्यूट्रिएंट है बॉडी के लिए वो कौन सा है? वहां पे कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, ये सारी चीजें लिखी होंगी। तो है बेसिक सी बात, लेकिन इसमें कंफ्यूज होने के चांसेस काफी ज्यादा हैं, ठीक है। और इन फूड को, इन न्यूट्रिएंट्स को जो हमें एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, इनको बोला जाता है बॉडी फ्यूल्स। बॉडी फ्यूल्स, ठीक है। तो बॉडी फ्यूल्स किनको बोला जाता है? कार्बोहाइड्रेट एंड फैट को, ये भी याद रखना है। और है फिजियोलॉजिकल में आपका बॉडी बिल्डिंग। तो हमने साइंस में बचपन से एक बात पढ़ी है, अगर आपको याद होगा, हम बोलते हैं प्रोटीन को कि ये बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है बॉडी का, बिल्डिंग ब्लॉक ऑफ बॉडी। ये हमने अलग-अलग फॉर्म में स्टेटमेंट्स जो है बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ बॉडी ये पढ़ी हुई है, ठीक है। तो ये काम आता है आपके बॉडी बिल्डिंग में, जो आपके मसल्स वगैरह बिल्ड होते हैं वहां पे क्या काम आता है? वहां आपका प्रोटीन काम आता है, ठीक है। इसीलिए इसको बोला जाता है प्रोटीन को body building fluid, body building food, sorry fluid नहीं, मैं एक बार इसको इरेज कर देती हूँ पहले।
तो क्या बोला जाता है इसको, प्रोटीन को जो आपकी बॉडी बिल्डिंग में काम आता है उसको बोला जाता है बॉडी बिल्डिंग फूड। अब इन दो टर्म्स में आप कंफ्यूज नहीं होना, बॉडी बिल्डिंग प्रोटीन है रिलेटेड आपके बॉडी बिल्डिंग फूड से, एंड जो बॉडी फ्यूल है वो है रिलेटेड आपके एनर्जी जो प्रोवाइड करते हैं कार्बोहाइड्रेट एंड फैट, ठीक है। क्लियर हो गया इतना। और प्रोटीन में आपको और एक बात याद रखनी है, प्रोटीन क्या काम करता है, प्रोटीन आपकी बॉडी में काम करता है ग्रोथ एंड रिपेयर का। देखो हमें पता है हमारी बॉडी में मिलियंस ऑफ सेल्स हैं, ठीक है, इतना तो बेसिक नॉलेज होगी, साइंस से सबको मिली होगी, टेंथ स्टैंडर्ड एट्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते हैं, सेल्स बनी हुई है, काफ़ी सेल्स है जिसकी हमें बॉडी बनी हुई है। तो ये जो सेल्स हैं ये विद टाइम ही इंक्रीज करती हैं साइज में, ग्रो करती हैं, ठीक है। एंड ग्रो करने से क्या होगा, हमें कोई नई सेल्स की ज़रूरत पड़ती है, एंड जो पुरानी सेल्स होती हैं वो कभी वॉर्न आउट हो जाती हैं, तो उनके रिपेयरिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो ये सारा जो प्रोसीजर है ग्रोथ एंड रिपेयर का, ये हमारी बॉडी में सेल्स का चल रहा होता है। और उसके लिए कौन हेल्प करता है, उसके लिए हेल्प करते हैं आपके प्रोटीन्स। ग्रोथ एंड रिपेयर का काम बॉडी में कौन करता है, प्रोटीन्स। ये भी आपको याद रखना है, यहाँ से भी आपका एमसीक्यू जो है डायरेक्टली बन सकता है। ठीक हो गया बॉडी बिल्डिंग भी। तो यहाँ पे आप क्या याद रखोगे, बॉडी बिल्डिंग फूड आपका protein, energy giving is your carbohydrate and fat, and growth and repair कौन करता है आपकी बॉडी की, दैट इज योर प्रोटीन। अब हम चलते हैं थर्ड की तरफ, physiological function, that is your protection and your regulation. तो प्रोटेक्शन क्या होता है, सिंपल है कॉन्सेप्ट, आपकी बॉडी को अलग-अलग बीमारी, बीमारियों से प्रोटेक्ट करना। तो वो काम किसका होता है, वो आपके विटामिन्स करते हैं, आपके मिनरल्स करते हैं, या आपके प्रोटीन्स करते हैं, ठीक है। एंड रेगुलेशन क्या होता है, देखो हमारी बॉडी में कुछ रेगुलेशन की ज़रूरत होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपका हार्ट बीट है तो वो रेगुलेट इस हिसाब से करना चाहिए, उसकी रेगुलेशन क्या होगी कि एक नॉर्मल लेवल है जिसपे आपका हार्ट बीट्स पर मिनट जो रेट है वो होनी चाहिए। अगर आपका बॉडी टेम्परेचर है तो वो कोई नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर है जो एटलीस्ट आपकी बॉडी का मेंटेन होना चाहिए। हम फिर फीवर किसको बोलते हैं, जब बॉडी टेम्परेचर हमारा इंक्रीज होता है, दैट मीन्स कोई एक नॉर्मल स्टैंडर्ड होगा, आई गेस ये 98.4 डिग्री सेल्सियस से चेक करना, मुझे पूरा याद नहीं है, 98.4 आपका नॉर्मल है, तो उससे ऊपर अगर होगा तो आप बोला जाता है कि आपको फीवर है, एंड टेम्परेचर उससे कम भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये रेगुलेट करना कि आपका बॉडी का टेम्परेचर रेगुलेटेड रहे, आपकी जो हार्ट बीट है वो नॉर्मल रहे, वो रेगुलेशन वाले फंक्शन में आता है। तो ये प्रोटेक्शन एंड रेगुलेशन कौन करते हैं, ये आपके विटामिन्स, मिनरल्स एंड आपके प्रोटीन्स करते हैं, ठीक।
तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस है। सीधे अगर आपको पूछा जाएगा कि एनर्जी गिविंग फूड कौन सा है, कार्बोहाइड्रेट है, फैट है, बॉडी फ्यूल किसको बोलते हैं, बॉडी बिल्डिंग फूड क्या है, प्रोटेक्शन रेगुलेशन आपका कौन सा फूड करता है, कौन सा न्यूट्रिएंट करता है, तो यहाँ से आपके काफ़ी चांसेस हैं क्वेश्चन आने के। फिर हो गया social aspect and psychological aspect, ठीक है। सोशल एस्पेक्ट में देखो जैसे हमारा फंक्शन सोशल गैदरिंग है वो सारी फूड पे ही डिपेंड करती है। कोई एक फंक्शन हुआ, सबका इकट्ठे एक सोशल सेटअप में उठना बैठना शुरू हुआ, तो वहाँ पे मेन ये क्या होता है चीज़ जिसपे आप बुलाते हो लोगों को अपने घर, तो फूड होता है, ठीक है। एंड then food से क्या हो गया, आई जैसे नए रेस्टोरेंट्स वगैरह अब खुलते हैं तो उसमें वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन, इन सब चीज़ों की थोड़ी टॉलरेंस लोगों की बढ़ गई इन चीज़ों की तरफ से, ठीक है, अडेप्टेबिलिटी बढ़ गई। अब आप जब रेस्टोरेंट में जाते हो तो कोई आपसे आपकी कास्ट नहीं पूछता है, आपसे आपकी क्लास नहीं देखी जाती है किसी भी रेस्टोरेंट में जाते टाइम। आप फाइव स्टार में भी जा सकते हो अगर आप सो कॉल्ड लोअर क्लास के हो, आप हाई क्लास रेस्टोरेंट में जा सकते हो फाइव स्टार में, ठीक है, अगर आपके पास पैसे होंगे तो कोई आपको रोक नहीं सकता, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसका सोशल एस्पेक्ट आ गया। एंड साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट आ गया, आपको मज़ा आता है, ठीक है, आपको एक साइकिक वो मिल जाता है ना, आप उसको रिलीफ बोलो या स्ट्रेस बस्टर बोलो कि मेरा मूड ख़राब है तो मैं आइसक्रीम खाऊं मैं ठीक हो जाऊंगी, मेरा मूड ख़राब है शायद मुझे भूख लगी है, मुझे, मैं, मुझे पिज़्ज़ा खाना है, तो ऐसा कुछ खाना भी है मार्केट में अवेलेबल जो आपका मूड रेगुलेशन का काम करता है। तो वो काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट हुआ जो आप पे पड़ता है फूड का। हालांकि ऐसा ज़रूरी नहीं कि ऐसा डायरेक्टली कोई रिलेशन है, साइंटिफिक एविडेंस हो, पर ये आपका एक रहता है, हम सबका रहता है कि मूड ख़राब है कुछ अच्छा खाते हैं तो मूड ठीक हो जाता है, ठीक है। तो वो इसका साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट हुआ। तो यहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस आपके बनने के चांसेस नहीं है। सोशल में थोड़े बहुत हैं, वो मैं आपको आगे स्लाइड पे बताऊंगी। एंड फिजियोलॉजिकल में जो मैंने आपको बताया वो आपको याद रखना है। ये चीज़ें यहीं पे लिखी हुई हैं यहाँ पे डिटेल में। कार्बोहाइड्रेट एंड फैट, उनको बॉडी फ्यूल बोलते हैं। जो प्रोटीन्स है वो एसेंशियल है for growth and repair of our body, वो मैंने आपको कहा कैसे। वो जो फूड कंटेनिंग प्रोटीन है उनको बोला जाता है body building foods. And vitamin mineral protein जो है वो सब्सटैंशियली क्या प्रोवाइड करते हैं आपका product protective and regulatory functions, और वाटर भी ये काम करता है, ठीक है। जो रेगुलेटरी है refers to role of food in controlling body processes such as beating of heart, maintenance of body temperature, contraction of muscles, इनकी रेगुलेशन। वो जो प्रोटेक्टिव है वो क्या करता है, वो आपको प्रिवेंट करता है इन्फेक्शन वगैरह से। अब यहाँ पे देख लो हमारे एंशिएंट वैदिक ट्रेडिशन में फूड को बोला जाता था लाइफ गिवर, ठीक है। तो it further attribute specific qualities to specific foods, तो ये फूड्स को कुछ अलग अलग क्वालिटीज दी जाती हैं। ये हमारे एंशिएंट वैदिक ट्रेडिशन में था। फिर आज की सोसाइटी में ये चीज़ चेंज होगी, मैंने कहा अब क्या बढ़ गई है टुवर्ड्स these thing, एक टॉलरेशन बढ़ गई है एंड अडेप्टेबिलिटी बढ़ गई है।
तो जो खाना आपका इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी बढ़ाए, आपकी क्रिएटिविटी, एनर्जी आप में लेके आए, चेयरफुलनेस आपको खुश रखे, उनको बोला जाता है सात्विक फूड्स। उसमें कौन से आते हैं? मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स, उनको they are regarded as the prominent sattvic foods. And वो जो स्टिमुलेट करते हैं आपका passion and desire towards life, उनको बोलते हैं रजासिक फूड्स। रजासिक फूड्स में कौन से आ गए आपके? Fish, eggs and meat. Third category आपकी कौन सी होगी? तास्मिक फूड्स। इसमें आपका स्टेल, आपका बासी, जो बार बार गर्म किया हो, एंशिएंट वैदिक ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग जिस खाने को आप रीहीट कर करके खाओ तो उसको इम्प्योर कंसिडर किया जाता है, ठीक है। एंड टेस्टलेस इम्प्योर फूड्स, उसमें आ गया आपके पोर्क एंड बीफ वगैरह, they are put in this category. तो इसमें हमने क्या देखा, हमने तीन टाइप ऑफ कैटेगरीज देखी। सात्विक फूड जो आपके इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी और एनर्जी से रिलेटेड है, ठीक है। एंड सेकेंड हमने देखा रजासिक फूड्स जो आपका पैशन वगैरह स्टिमुलेट करते हैं, desire towards life. And third one हमने देखा आपका तास्मिक फूड्स जिसमें आ गया आपका पोर्क एंड बीफ जो आपका impure, tasteless and reheated food होता है, ठीक है। अब NUTRITION देखते हैं, NUTRITION होता क्या है, science of food, nutrients and other substances they contain, और उनका एक्शन आपकी बॉडी पे क्या होता है। उस एक्शन में क्या क्या आता है आपका ingestion, digestion, absorption, metabolism and excretion, ठीक है। ये फिजियोलॉजिकल डायमेंशन है NUTRITION का कि आपकी बॉडी पे क्या कर रहा है, कैसे काम कर रहा है। तो पहला क्या होगा, इंजेशन। इंजेशन क्या हो गया, आपने स्वॉलो किया फूड को, फिर हो गया डाइजेशन, तो स्वॉलो करके फूड कहाँ पहुँचा, स्टमक में, स्टमक से इंटेस्टीन्स में जहाँ पे इसकी डाइजेशन हो गई, ठीक है। उसके बाद एब्जॉर्प्शन, अब जो फूड डाइजेस्ट किया, न्यूट्रिएंट्स वगैरह वहाँ से मिले, उन न्यूट्रिएंट्स को अब इंटेस्टीन से कहाँ पे जाना है, ब्लड स्ट्रीम में, ताकि वो हर जगह पहुँच पाए बाद में हर सेल में। तो ब्लड स्ट्रीम में जब खाना जा, जो आपके न्यूट्रिएंट्स ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं उसको हम बोलते हैं एब्जॉर्प्शन हो रही है, ठीक है। इंटेस्टीन तक आपका हजम हो गया, वहाँ से जो न्यूट्रिएंट्स मिले वो ब्लड स्ट्रीम में गए, एब्जॉर्प्शन हो गई। फिर मेटाबॉलिज्म आपकी बॉडी को फंक्शंस करने के लिए एक एनर्जी प्रोवाइड हो गई। एंड एक्सक्रीशन, अब जो एब्जॉर्ब हो गया ठीक है, ब्लड स्ट्रीम में आपके न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो गए, जो नहीं हुआ, जो लेफ्ट ओवर फूड हो गया, देन वो हम क्या करते हैं, एक्सक्रीट करते हैं उसको, फाइन। या जो बॉडी में न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो गए उन न्यूट्रिएंट्स के कुछ बाय प्रोडक्ट्स रह जाते हैं, उसको भी हम थ्रू यूरिन जो है वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, वो सॉरी एक्सक्रीट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका इंजेशन, डाइजेशन, एब्जॉर्प्शन जो आपके इंटेस्टीन से फिर ब्लड स्ट्रीम में गया, मेटाबॉलिज्म एनर्जी प्रोवाइड की फंक्शंस के लिए, एंड एक्सक्रीशन जो एब्जॉर्ब नहीं हुआ वो एक्सक्रीट हुआ, या तो आपके फीकल मैटर के थ्रू एक्सक्रीट हुआ, या तो जो एब्जॉर्ब हो गए थे न्यूट्रिएंट्स उनके बाय प्रोडक्ट के रूप में, अ, एक्सक्रीट हुआ in the form of urine. While this summarizes the physiological dimensions, ये मैंने जो आपको अभी एक्सप्लेन किया फिजियोलॉजिकल है, NUTRITION के भी आपको सोशल, साइकोलॉजिकल, इकोनॉमिक डायमेंशंस भी मिलेंगे। ऑब्वियसली आप जितनी न्यूट्रिशियस हो, आपकी बॉडी जितनी फिट है, उतना ही आपके जो हेल्थ पे एक्सपेंसेस होंगे वो कम होंगे। या इसको रिवर्स में अगर देखें, जितना आपके पास अच्छा आप, अ, फाइनेंशियली साउंड होगे उतना ज़्यादा आप NUTRITION पे ध्यान दे पाओगे। साइकोलॉजिकल, जैसे मैंने अभी कहा, खुशी मिलती है खा के, वो हमें जंक फूड खा के मिलती है, लेकिन बेसिकली हमारी बॉडी अगर फिट होगी तो ही हम खुश होंगे।
हैप्पी हार्ट, हैप्पी माइंड, ये सारी चीज़ें आपस में कनेक्टेड होती हैं। एंड सोशल भी जब हमारे न्यूट्रिशियस होते हैं, हम NUTRITION खाना खाते हैं, हम हेल्थी रहते हैं, हम फिट रहते हैं, हम अपने रिलेशंस भी अच्छे से मेंटेन कर पाते हैं। कहीं आपको कहीं जाना है, सोशल गैदरिंग में जाना है, पर आपकी तबीयत ठीक नहीं है। बेसिकली हमारी तबीयत क्यों नहीं ठीक होती है, वो चीज़ कहीं ना कहीं हमारी इम्यूनिटी से रिलेटेड होती है एंड इम्यूनिटी का रिलेशन आपके NUTRITION से होता है। तो वो एक सोशल लाइफ भी हम एंजॉय नहीं कर पाते अगर हम हेल्थी और फिट ना होंगे। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे इसका और एक पर्सपेक्टिव है, ठीक है। न्यूट्रिएंट्स आपके कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं फूड में, जैसे आपका carbohydrates, proteins, fat, mineral, vitamin, water, fibre, ये सारे न्यूट्रिएंट्स में इंक्लूड होते हैं। एंड न्यूट्रिएंट्स माइक्रो भी हो सकते हैं, मैक्रो भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द क्वांटिटी जितनी हम कंज्यूम करते हैं। जो हम ज़्यादा कंज्यूम करते हैं वो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट है एंड कम वाले आपके iodine, minerals, iron and calcium है। एंड प्लस आपका वाटर, आपका फाइबर रफेज जिसमें आपके सैलेड वगैरह आता है एंड विटामिन्स, वो भी एक न्यूट्रिएंट्स की कैटेगरी है। फिर बैलेंस डाइट क्या होता है, जिसमें सारे जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं वो एक बैलेंस में प्रेजेंट होंगे। ये ऐसी डाइट है जो प्रमोट करेगी, प्रिजर्व करेगी आपकी गुड हेल्थ को। हमें बैलेंस डाइट ज़रूरी हो, मतलब होनी चाहिए हमारी। ऐसा नहीं हो कि हम सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स कंज्यूम कर रहे हैं एंड हम विटामिन्स एंड अपने मिनरल्स, प्रोटीन्स उन पे ध्यान नहीं दे रहे या फैट सिर्फ कंज्यूम कर रहे हैं, बाकी चीज़ों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं। हमारे अंदर कार्ब भी जाने चाहिए, फैट भी जाने चाहिए, विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन, इन सबका एक मिक्सचर, एक बैलेंस डाइट है जो हमें कंज्यूम करना है एक गुड हेल्थ के लिए। यहाँ पे और एक कॉन्सेप्ट सामने आता है सेफ्टी मार्जिन का। तो सेफ्टी मार्जिन क्या होती है, जो आपकी रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस है कि आपको कितना खाना है दिन में, ठीक है, वो होगा प्लस आपकी एज के अकॉर्डिंग जो आपके रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ कैलोरीज होती हैं, प्लस हम एक मार्जिन रखते हैं सेफ्टी मार्जिन, ठीक है। ये आपकी बॉडी में होता है, ये कब काम आता है आपको? अब जैसे रोजे शुरू होने वाले हैं, रमजान का महीना आने वाला है, तो आप क्या करोगे, सारे फास्ट रखोगे, तो उस टाइम पे आपकी बॉडी, आप बोलोगे मेरी बॉडी से सारा NUTRITION खत्म हो गया, तो NUTRITION खत्म नहीं हो जाएगा आपका रोजा रखने से। क्यों? क्योंकि आपने वो जो सेफ्टी मार्जिन है वो आप वीकली, मंथली, डेली बेसिस पे कंज्यूम एक्स्ट्रा थोड़ा करते हो जो आपकी बॉडी में रिजर्व रहता है। तो वो ऐसे केसेस में जब बॉडी को न्यूट्रिएंट डेफिसिट होने के, न्यूट्रिएंट डेफिसिट होने के जब चांसेस होते हैं बॉडी को, क्योंकि अब आपको NUTRITION कम मिलेगा फास्ट की वजह से, इलनेस की वजह से, उस टाइम पे वो जो सेफ्टी मार्जिन के रिजर्व्स हैं वो काम आते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आप ये बहाना नहीं दे सकते रोजा रखने का कि मैं NUTRITION मेरा बॉडी का कम हो जाता है। तो अगर इसको फॉर्मूला में देखें, आपका जो रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस है वो रिक्वायरमेंट्स जो आपकी बॉडी ली है वो आपकी एज के अकॉर्डिंग होता है, जेंडर के अकॉर्डिंग होता है, वेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, आपके कोई रिक्वायरमेंट्स होंगे, प्लस कुछ मार्जिन ऑफ सेफ्टी वो भी ज़रूरी है, ताकि अगर फॉर एग्जांपल आप फास्ट रखो या कभी कोई बीमार होता है तो सही से खा नहीं पाता उन इलनेस में, उस टाइम पे आपकी बॉडी में NUTRITION की कमी ना हो जाए और वो NUTRITION काम आए। तो इस वजह से सेफ्टी मार्जिन कुछ एक्स्ट्रा कैलोरीज जो होते हैं आप कंज्यूम करते हो। यहाँ पे लिखा हुआ है safety margin take cares of the day we fast और the short term deficiency of certain nutrients in the daily diet, ठीक है।
Balance diet cares take cares of the following aspects. अब क्या क्या होता है बैलेंस डाइट से हमें? एक वैरायटी ऑफ फूड आइटम्स होनी चाहिए जिसमें आपको सारा प्रोटीन कार्ब, प्रोटीन्स, कार्ब और आपके फैट, विटामिन, मिनरल, ये सारी चीज़ें मिलनी चाहिए। मीट करना चाहिए आरडीए जो आपका रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंस है सारे न्यूट्रिएंट्स का कि किस, कितने फॉर्म में आपको कितने परसेंटेज ऑफ न्यूट्रिएंट्स आपकी बॉडी में जाने चाहिए। Include nutrients in correct proportion, एक बैलेंस डाइट वही करेक्ट प्रोपोर्शन में आपको न्यूट्रिएंट्स मिलने चाहिए। एक सेफ्टी मार्जिन फॉर न्यूट्रिएंट्स है वो भी आपको मिलना चाहिए जो आपको अ, बाद में न्यूट्रिएंट डेफिसिट होने से बचाएगा आपकी बॉडी को अगर आप बीमार हो जाते हो या फास्ट वगैरह रखते हो। Promotes and preserves good health and maintains acceptable body weight for height, ठीक है। तो बैलेंस डाइट से ये होता है, अगर नहीं करोगे तो ये सारी चीज़ों में आपस में क्या हो जाएगा, इनमें कोई डिस्टर्बेंस पैदा हो जाएगी। अब हेल्थ का देखते हैं। डब्ल्यू एच ओ ने बोला है health is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely absence of disease और इन्फर्मिटी। तो हम हेल्थ को सिर्फ एब्सेंस ऑफ डिजीजेज नहीं कहते कि आपकी बॉडी में कोई बीमारी नहीं है दैट मीन्स आप हेल्थी हो, नहीं। आपके हेल्थी होने के लिए आपका फिजिकल फिट, फिजिकली फिट होना ज़रूरी है, जो प्रॉपर डाइट, एक्सरसाइज, NUTRITION वगैरह से आ जाता है। आपका मेंटली फिट होना ज़रूरी है कि आप डिप्रेशन ना हो, कोई और मेंटल इलनेस ना हो आप में, एंड सोशल वेलबींग कि आप सोशली भी एक हैप्पी गो लकी इंसान टाइप के हो, ऐसा नहीं आप ए सोशल उनको बोलते हैं या एंटी सोशल हो, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें भी आपकी हेल्थ के डेफिनेशन में आते हैं। सोशल वेलबींग, आपका सोसाइटी का वेलबींग वो भी इंपॉर्टेंट है, आपका मेंटल वेलबींग इंपॉर्टेंट है एंड आपका फिजिकल वेलबींग भी इंपॉर्टेंट है। अब फिजिकल FITNESS जो है, क्योंकि हमारे सिलेबस में हेल्थ एंड FITNESS लिखा हुआ है तो हमारा फोकस फिजिकल FITNESS पे ही रहेगा। फिजिकल FITNESS को दो तरीकों से हम डिफाइन कर सकते हैं। एक आपका जनरल FITNESS हुआ, जैसे आप जनरली काम करते हो ना, आपको हर चीज़ के लिए एनर्जी की ज़रूरत है, इवन आपको बेड से उठने के लिए भी एनर्जी की ज़रूरत है, कोई भी काम कर रहे हो आप, मैं अब वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ इसके लिए भी एनर्जी की ज़रूरत है, पढ़ाई के लिए एनर्जी की ज़रूरत है, तो वो जनरली काम में आएँगे। एंड स्पेसिफिक FITNESS हुआ, फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बोला जाए कि आप रनिंग में पार्टिसिपेट करो वन किलोमीटर, तो क्या आप वो एक्टिविटी कर पाओगे कि नहीं, या आपको ट्वेंटी के जी जो है वेट लिफ्ट करना है, क्या आप वो वेट लिफ्टिंग कर पाओगे कि नहीं, ठीक है। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये किसमें आती हैं, ये आपकी स्पेसिफिक FITNESS में आती हैं, जो टास्क ओरिएंटेड होगी, क्या फॉलोइंग टास्क, ये साइकिलिंग, जॉगिंग, स्विमिंग आप कर पाते हो कि नहीं, तो वो स्पेसिफिक FITNESS हुई। जनरल FITNESS जो मैंने आपको बोला। अब FITNESS को भी हम फाइव कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं, aerobic, muscular strength, muscular endurance, flexibility and body composition, ठीक है। एरोबिक FITNESS क्या होता है, फॉर एग्जांपल हम, हम जब साइकिलिंग करते हैं या रनिंग करते हैं, हमारी सांस फूलती है ना, ऐसा लगता है ऑक्सीजन की कमी हो गई, तो उस टाइम पे आपके जो लंग्स वगैरह हैं, हार्ट है, वो कितना एफिशिएंटली ऑक्सीजन पहुंचाता है आपके मसल्स तक।
सप्लाई कर पाता है। वो बताता है कि एरोबिक FITNESS आप में कितनी है। ऐसा ना हो थोड़े से आप साइकिलिंग यहाँ से वहाँ तक आप साइकिल चलाना शुरू हो जाओ या रनिंग करो और आपकी सांस इतनी फूल जाए आप गिर जाओ, दैट मीन्स आपकी में एरोबिक FITNESS नहीं है। अगर आप में एरोबिक FITNESS होगी तो आपका जो हार्ट है, लंग है, ये सही से ऑक्सीजन सप्लाई कर पाएगा आपके मसल्स को, ठीक है। मस्कुलर स्ट्रेंथ होता है वेट लिफ्टिंग जैसे, जहाँ पे आपकी मसल्स यूज होती हैं, वो जो डंबल से हम करते हैं या कोई मस्कुलर ट्रेनिंग जो करते हैं, मस्कुलर ट्रेनिंग होती है जो जिम वगैरह में हम करते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ें आप कितने सही से कर पाते हो वो डिटरमिन करता है आपका मस्कुलर स्ट्रेंथ। मस्कुलर एंड्योरेंस होता है रिपीटेटिवली अगर आप अपनी मसल्स को यूज करो किसी काम के लिए, आप रिपीटेटिवली फॉर एग्जांपल पुशअप्स कर रहे हो, ठीक है, तो वो आप किस हद तक कर पाते हो, तो कितना एंड्योर पावर करता है आपका जो मसल, मस्कुलर ये है पावर, उसमें कितनी एंड्योरेंस है वो, वो बताता है कि रिपीटेटिवली अगर आपको कोई काम करना है जहाँ पे आपके मसल्स यूज हो रहे हैं, आप कितने एफिशिएंटली वो काम कर पा रहे हो, ठीक है। एंड फ्लेक्सिबिलिटी होता है आप स्ट्रेचिंग करो, ठीक है, आप अभी से अगर स्ट्रेचिंग करो, खुद ही खड़े हो जाओ एंड देखो अपने टोज जो है टच कर पा रहे हो कि नहीं, तो बॉडी का स्ट्रेचिंग का आपका क्या हिसाब किताब है, कितनी आप मसल स्ट्रेच कर पाते हो, वो आपके फ्लेक्सिबिलिटी में आता है। एंड बॉडी कंपोजिशन में आता है कि आपके अंदर फैट परसेंटेज कितना है। यूजुअली हम फैट, जब भी हम वेट रिडक्शन की बात करते हैं तो कहते हैं वेट रिड्यूस हमें नहीं करना होता, ये हमारा गोल नहीं होता है, हमारा गोल होता है बॉडी का फैट रिड्यूस करना। तो फैट कितने परसेंटेज है एंड आपकी मसल्स कितने परसेंटेज के हैं, वो सारी चीज़ें बॉडी कंपोजिशन में आती हैं। कभी ऐसा होता है ना कि आप देखने में लीन हो, आपका अच्छा खासा फिगर है, लेकिन आपका जो वेट है वो ज़्यादा होता है, फाइन। एंड कोई और देखो जो थोड़ा देखने में ही लग रहा है कि इसमें फैट परसेंटेज ज़्यादा होगा, उसका वेट आपसे कम है। ऐसे सिनेरियोज आप देखोगे ना, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो मसल्स है उस इंसान वो मस्कुलर होगा, उसके मसल्स वेल डिफाइंड अच्छे होंगे, वो जो मसल्स हैं वो हैवी होते हैं फैट से, ठीक है, तो इसलिए उस स्केल पे उसका जो वेट है वो ज़्यादा आता है। लेकिन जो मसल्स हैं वो स्पेस कम लेते हैं। तो अगर बॉडी में आपके मसल्स अच्छे हैं, इतनी स्पेस लेंगे, अगर आपके फैट ज़्यादा है तो फैट इतनी स्पेस लेगा। तो देखने में आप ऐसे दिखोगे लेकिन हो सकता है वेट कम हो, और देखने में आप ऐसे दिखोगे हो सकता है वेट ज़्यादा हो, क्योंकि आपके अंदर मसल्स वेल डिफाइंड है, तो मसल्स जो होती हैं वो हैवी होती हैं। तो इसमें भी आपको फिर टेंशन नहीं लेनी है कि मैं तो दिखता ऐसे हूँ तो मेरा वेट क्यों ज़्यादा आता है, ठीक है। तो हेल्थ को इसीलिए बोला जाता है complete mental physical social wellbeing. अगर आपके ऑप्शंस में आ जाएगा तो आप सारे इसमें ऑप्शंस जो है वो सिलेक्ट करोगे। अब देखो हमारी, अ, जो न्यूट्रिएंट्स हमें किस अकॉर्डिंग कितने न्यूट्रिएंट्स चाहिए, किस FOOD में कैसे न्यूट्रिएंट्स हैं, उसको आईसीएमआर जो आपका Indian Council of Medical Research है उसने 5 बेसिक FOOD ग्रुप्स में डिवाइड किया था। इसमें सीरियल ग्रेन्स प्रोडक्ट पहला ग्रुप है, पल्सेस एंड लेग्यूम्स दूसरा ग्रुप है, मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स तीसरा ग्रुप है, फ्रूट एंड वेजिटेबल्स चौथा and fats and sugars fifth one, ठीक है। तो 5 बेसिक, अ, कैटेगरीज में FOOD ग्रुप्स को डिवाइड किया और किस ग्रुप में कितने न्यूट्रिएंट्स हैं वो आपको बताया गया है।
तो यहाँ से आप याद कर सकते हो, ये बिल्कुल फैक्चुअल है, इसमें कंसेप्चुअल कुछ नहीं है, किस किस चीज़ में आपको क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, ठीक है। ये आप यहाँ से इस टेबल से याद कर लेना। ये protein, fat, vitamin B twelve, calcium किस चीज़ में है, मीट में प्रोटीन है, फैट है, विटामिन बी टू है, ये सारी चीज़ें। शुगर, जैगरी आपका गुड़, उसमें क्या है आपको मिलता है एनर्जी, फैट्स एंड शुगर्स, उसमें कौन कौन से फूड आते हैं, butter, ghee, hydrogenated oils, cooking oil, आपका ground nut, mustard, coconut oil, तो वो उन सारी चीज़ों से वो क्या प्रोवाइड करते हैं आपको, energy, fat, essential fatty acids. तो ये फाइव कैटेगरीज हैं, ये आप याद कर लेना, ठीक है। और एक ग्राम ऑफ कार्बोहाइड्रेट जो है वो रिलीज करता है four calories of kilo calories of energy, एक ग्राम ऑफ प्रोटीन रिलीज करता है फोर एंड एक ग्राम ऑफ फैट रिलीज करता है nine kilo calorie of energy. अब ये जो फाइव बेसिक फूड ग्रुप्स हैं ये यूज होते हैं planning and assessing balance diet में। यहीं से आप अपनी जो हमने फाइव फूड ग्रुप्स अभी डिवाइड किए, यहीं से क्या करते हो आप अपनी एक बैलेंस डाइट फॉर्म करते हो। तो कुछ पॉइंट्स है, इसमें से एटलीस्ट एक जो है serving from each food group हमारे हर मील में होनी चाहिए, मतलब लंच में भी, डिनर में भी, जो हमने यहाँ पे फूड ग्रुप्स पढ़े ना, इसमें एटलीस्ट एक सर्विंग होनी चाहिए, ठीक है, चाहे वो मिल्क की हो, मीट हो, सीरियल हो, मिनिमम इन फूड ग्रुप्स में से एक सर्विंग आपको मिलनी चाहिए। Make choices within each group as food within each group are similar, लेकिन आइडेंटिकल नहीं है न्यूट्रिटिव न्यूट्रिटिव वैल्यू। तो आपको अलग अलग न्यूट्रिटिव वैल्यू मिलेगी, आपको देखना है विटामिन बी टू भी मिल रहा है, बी ट्वेल्व भी मिल रहा है, फैट भी मिल रहा है, प्रोटीन भी मिल रहा है, एंड अकॉर्डिंगली आपको अपनी बैलेंस डाइट जो है फॉर्म करनी है। अगर वेजिटेरियन हो गए हो गए आप तो आपको प्रोटीन मीट से नहीं मिलेगा, तो आपको बाकी चीज़ें देखनी है, आपको मिल्क, कर्ड्स वगैरह जो है वो इंक्लूड करने हैं। आपको अनकुक्ड वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स भी मील्स में इंक्लूड करने हैं। Include at least one serving of milk ताकि कैल्शियम की सप्लाई आपको मिलती रहे, and other nutrients like as milk contains all nutrients except iron, vitamin C and fibre, ठीक है। मिल्क में सारे न्यूट्रिएंट्स मिलेंगे एक्सेप्ट दीज थ्री, तो ये भी याद रख लेना। एंड आयरन की कमी जो है वो फीमेल्स में काफ़ी ज़्यादा होती है, इसलिए एनीमिया की ज़्यादा पेशेंट्स जो हैं वो फीमेल्स होती हैं, तो आयरन सप्लीमेंट्स खाया करो अगर आप आयरन वाले फूड कंज्यूम नहीं करते हो। सीरियल्स है should not supply more than seventy five percent of total kilo calories, ठीक है। सीरियल से आपको आपकी जितनी भी रिक्वायरमेंट है कैलोरीज की, फॉर एग्जांपल थाउजेंड रिक्वायरमेंट है आपकी किलो कैलोरीज की, आपकी एज, हाइट, वेट के अकॉर्डिंग, उसका जो सेवेंटी फाइव परसेंट है, ठीक है, सेवेंटी फाइव परसेंट क्या हुआ इसका, seven fifty, seven fifty kilo calories से ज़्यादा आपको सीरियल्स में से नहीं आना चाहिए। मतलब आप जो चाहे आप रोटी खाओ या चावल खाओ, वो इतने ही कैलोरीज के होने चाहिए, बाकी आपको जो बचती हैं कैलोरीज वो बाकी टाइप ऑफ फूड से मिलनी चाहिए, ठीक है। यही बोला है कि cereal should not supply more than seventy five percent of the total kilo calories, जितनी आपकी रिकमेंडेड है दिन के लिए उसका सेवेंटी फाइव परसेंट तक ही आपको सीरियल होना चाहिए, बाकी जो रिमेनिंग अमाउंट है ट्वेंटी फाइव परसेंट वो आप बाकी जगहों से लेना है।
तो ये एक फ़ूड गाइड पिरामिड है, इसे भी आपको समझ में आएगा आपको जो फ़ूड है किस तरीके का आपको कंज्यूम करना है। तो जो एनर्जी गिविंग फूड्स हैं वो आपके सीरियल, ब्रेड, राइस, चपातीज हैं, वो आपके होंगे सिक्स टू इलेवन सर्विंग्स। तो अभी हमने देखा सीरियल आपके सेवेंटी फाइव परसेंट तक होने चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो यहाँ से आप लोगे तो अमाउंट ठीक ठाक है सेवेंटी फाइव परसेंट, इसीलिए ब्रॉड बेस है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो है कॉम्पोनेंट्स इंक्लूड होंगे। फिर आपका आ गया दूसरा वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह, इसको हम बोलते हैं प्रोटेक्शन फ़ूड, ठीक है। ये भी इससे कम, जो जो कम इंपॉर्टेंस में है वो ऊपर ऊपर की कैटेगरी में आपको दिखेगा। एनर्जी फ़ूड जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस में, फिर उससे कम प्रोटेक्शन फ़ूड, उससे कम बॉडी बिल्डिंग और लीस्ट कम जो है वो आपका एनर्जी गिविंग फ़ूड है, ये वाला जिसमें आपको फैट, ऑयल एंड शुगर्स वगैरह इंक्लूड होते हैं। तो यहाँ पे प्रोटेक्शन फ़ूड आगे वेजिटेबल फ्रूट्स, उसके बाद बॉडी बिल्डिंग फ़ूड, ये भी इंपॉर्टेंट है, लेकिन only two to three servings. ऐसा नहीं आप दिन भर बस मीट ही खाते रहो। Meat, poultry, nuts, pulses, milk, yogurt कुछ स्मॉल स्मॉल क्वांटिटीज में आपके लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये देखो थोड़ा ही जंक फ़ूड यहाँ पे आ गया जिसमें शुगर्स, फैट, ऑयल वगैरह होगा, तो इसको आपको काफ़ी जुडिशियसली यूज़ करना है, मतलब काफ़ी लिटिल एंड लेस क्वांटिटी में। तो ये आपका एक फ़ूड गाइड पिरामिड है। तो जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था, बॉडी बिल्डिंग फ़ूड हम किसको बोलते हैं, जिसमें आपके प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है। वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह वहाँ से आपको विटामिन मिनरल्स मिलते हैं, वो आपका प्रोटेक्शन फ़ूड है। और एनर्जी गिविंग फ़ूड आपका ये सारी चीज़ें, हमें पता है शुगर से भी हमें एनर्जी प्रोवाइड होती है, तो एनर्जी गिविंग फ़ूड हम जंक को भी बोलते हैं, लेकिन वो हमारे लिए अच्छा नहीं होता सेहत के लिए, इसीलिए वो हमें कम क्वांटिटी में कंज्यूम करना चाहिए। फिर फैक्टर्स क्या इन्फ्लुएंस करते हैं ईटिंग बिहेवियर को, पेरेंट्स क्या बच्चों में इन्फ्यूज़ करते हैं बचपन से, कैसा खाना वगैरह खाना है, वो सारी चीज़ें। फ्रेंड्स के साथ, पेयर्स के साथ जाते हो तो फिर जंक वगैरह कैसे खाते हो, टीवी पे ऐड देखते हो, कमर्शियल्स, मैगी का ऐड देख लिया, चॉकलेट्स का ऐड देख लिया, बच्चों ने नहीं देखा, फिर वो जिद करते हैं घर वालों से कि हमें यही सारी चीज़ें दो, उससे भी आपके ईटिंग बिहेवियर पे असर पड़ता है। रेडी टू ईट फ़ूड जो मार्केट में आता है जंक, उससे भी आपके ईटिंग बिहेवियर पे असर पड़ता है। अभी लास्ट है हमारा ईटिंग डिसऑर्डर्स एट एडोलेसेंस। ये दो डिसऑर्डर हमें यहाँ देखने ज़रूरी हैं। एक आपका है एनोरेक्सिया नर्वोसा, एक आपका है ब्यूलिमिया, ठीक है। ये दो बस नाम से डिफिकल्ट है, बाद में जो इसमें कंडीशन आपको बताऊंगी वो कंडीशन काफ़ी ईजी है समझनी। होता क्या है एनोरेक्सिया नर्वोसा में, ऐसे लोग हैं जिनको ये एक बॉडी इमेज डिस्टॉर्शन होती है। That mean जब वो खुद को मिरर में देखते हैं उनको लगता है हम काफ़ी मोटे हैं, ऑल्दो वो ठीक वेट के होते हैं, उनको लगता है मोटे, तो वो क्या करते हैं, वो रिगरस डाइट पे जाते हैं, वो कुछ भी नहीं खाते, वो हेल्दी खाना भी छोड़ देते हैं, ठीक है, जंक तो छोड़े वो हेल्दी भी छोड़ देते हैं खाना। तो ये सारी चीज़ें एक्सट्रीम एक्सरसाइज करते हैं। इससे क्या होता है, उनको उनको लोग बोलते भी हैं कि नहीं आपको ये ज़रूरत नहीं है, आप जो हो बहुत पतले हो, तो वो एक्चुअली उनकी माल नरिश बॉडी हो जाती है ना, वो लीन, वो कमज़ोर हो जाते हैं। लेकिन उनका एक मेंटल कंडीशन ऐसा डेवलप हो गया होता है, जब वो खुद को मिरर में देखते हैं उनको लगता है कि नहीं हम अभी भी मोटे हैं, हमें अभी पतला होना है। उनको अपने वो ज्यादा वो फिगर हीरोइन वाला चाहिए होता है, तो उनके वो आहिस्ता आहिस्ता मेंटल इम्बैलेंस हो जाता है, ठीक है। वो एक मेंटल कंडीशन है, फिर वो ट्रीट करना पड़ता है उसको। तो वो इस हद तक पहुँच जाता है कि उनको फिर मेडिकल इंटरवेंशन की जरूरत पड़ती है, उनको थेरेपीज देनी पड़ती है, ठीक है। उनको साइकोलॉजिस्ट के पास भी जाना पड़ता है वो मेंटल इम्बैलेंस को ठीक करने के लिए। तो इन सारी चीज़ों को हम बोलते हैं एनोरेक्सिया नर्वोसा, ठीक है। और एक आपकी कंडीशन आती है बुलिमिया, ये भी एक टाइप का ईटिंग डिसऑर्डर है। इसमें क्या होता है बेसिकली, ये स्टार्ट कब होता है, लेट एडल्टहुड और अर्ली एडल्टहुड में, ठीक है। और ये कब हम देखते, देखते हैं एडोलसेंस में। तो इसमें क्या होता है, आपको एक बॉडी इमेज होती है अपनी कि मुझे पतला होना है, मुझे अनन्या पांडे जैसा बनना है, ठीक है, मुझे अनन्या पांडे जैसा बनना है, मुझे एकदम फ्लैट पेट चाहिए। तो वो कंडीशन उनके दिमाग में जाती है, वो सोचते रहते हैं मुझे ऐसा करना है, ऐसा करना है, पर बेसिकली ऐसा होता नहीं है। वो इस स्ट्रेस में आ जाते हैं, उनके बॉडी में स्ट्रेस डेवलप होता है, तो वो ओवर ईटिंग में कंज्यूम कर मतलब हो जाते हैं, ठीक है। वो बिंज ईटिंग शुरू करना शुरू कर देते हैं। बिंज ईटिंग मतलब वो ओवर ईटिंग करते हैं, वो टीवी देखते देखते खाते रहेंगे खाते रहेंगे, ओवर ईट किया उन्हें, फिर उसके बाद क्या हो जाता है, उनके अंदर गिल्ट पैदा हो जाता है कि मैं ओवर ईट करता हूँ। तो उस गिल्ट से बाहर आने के लिए वो क्या चाहते हैं, उनने जो खाया वो उसको गायब करना चाहते हैं। वो क्या करेंगे, वो सेल्फ इंड्यूस्ड वॉमिटिंग प्रैक्टिस करेंगे कि वॉमिट करे सारा जो खाया है, ताकि वो बॉडी जो है वो फैट, फैटी ना हो जाए और उसका जो फैट कंटेंट है उनका वो ना बढ़े, ठीक है। तो क्या करेंगे, वो लेक्सेटिव्स लेते हैं, डायूरेटिक्स लेते हैं। उससे क्या होता है, लेक्सेटिव्स और डायूरेटिक लेने से जैसे कि उनकी बॉडी का जो वाटर है, कंपोजिशन है, वो सारा ड्रेन हो जाता है। तो ऐसे लोगों में लूज मोशंस बहुत ज्यादा हो जाती हैं, उससे क्या हो गया, पेट उनका थोड़ा फ्लैट होना शुरू हो जाता है, ठीक है। लेक्सेटिव्स खा के या डायूरेटिक्स खा के। आपकी जो एक्ट्रेसेस वगैरह है, अगर इनको कहीं पे, अ, ये जब इनका कोई ऐसा खतरनाक रोल होता है जिसमें उनको बिल्कुल लीन फिगर चाहिए, तो ये भी लेक्सेटिव्स और डायूरेटिक्स से ही एक दिन पहले अपना वो बॉडी जो है बिल्कुल वो लीन करते हैं, ठीक है। एक रिसर्च हुई थी बाज़ाब्ता इन पे कि ऐसा ये एक्ट्रेसेस काम करती हैं। तो अब लेकिन इनके पास न्यूट्रिशनिस्ट होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं गाइड करने के लिए, लेकिन ये बुलिमिया वाले शिकार जो होते हैं लोग, ये क्या करते हैं, ये खुद से या तो वॉमिटिंग करवाएँगे खुद को, या ऐसी मेडिसिन लेंगे कि इनका जो वाटर है सारा बॉडी का वो ड्रेन हो जाए। तो ऐसे क्या होता है, ये अनफिट होते जाते हैं। एक बार ही हो गई पर ये साइकिल रिपीट होता है। इन्हें बिंज ईटिंग की, फिर उसको वॉमिटिंग या दवाइयों से खत्म किया, उसके बाद इस फिर से बिंज ईटिंग करेंगे, फिर फिर से गिल्ट में आएँगे, फिर फिर से खुद को करेक्ट करने की कोशिश करेंगे मेडिसिन या वॉमिटिंग वगैरह से। ये तब तक होगा जब तक इनकी हालत ऐसी हो जाती है, इनको हॉस्पिटल पहुंचाना पड़ता है, ठीक है, वो डिसऑर्डर इनमें डेवलप हो जाता है, इनकी भी थेरेपीज होती है, इनकी काउंसलिंग होती है, इनकी मेडिकल काउंसलिंग होती है, इनकी साइकिक काउंसलिंग होती है। तो उन सारी चीज़ों से फिर उनको करेक्ट करने की कोशिश करते हैं। इसीलिए हम, हमारी कोशिश होनी चाहिए हमारा जो बी एम आई है वो हेल्थी होना चाहिए। बी एम आई जो बॉडी मास इंडेक्स, कि आपकी जो हाइट है उसके अकॉर्डिंग आपका वेट ठीक है कि नहीं, एंड फैट परसेंटेज आप में कितना है। बस हेल्थी के लिए इतना ही जरूरी है। अब आपको दीपिका पादुकोण ही बनना है, फिर एनोरेक्सिया नर्वोसा और बुलिमिया जैसे डिसऑर्डर्स के लिए भी तैयार रहना, ठीक है। तो यहाँ पे आपका चैप्टर खत्म होता है।
आई होप जो है आप सेटिस्फाई हो गए हो इस चैप्टर से। तो till the time I upload next video, bye bye, take care, have a great day.